Hello everyone, good morning all of you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा सभी को। तो कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Naukri Aspirant में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ 25 दिसंबर 2023 की डेली Current Affairs, जो आपके आने वाले एग्जाम जैसे कि एसएससी सीजीएल हुआ, सीएचएसएल का हुआ, यूपी पुलिस का हुआ या रेलवे का हुआ, कोई भी एग्जाम हुआ, हर एग्जाम के लिए ये करंट अफेयर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले फ्रेंड्स, इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहना हमारे साथ। तो चलो शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। और वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। यह था कल का क्वेश्चन जिसका आंसर आपसे पूछा गया था। क्वेश्चन था कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने किसे पुरुष F I H player of the year के रूप में चुना है। राइट आंसर था हार्दिक सिंह को चुना गया है। अब देखते हैं 23 दिसंबर 2023 के रिवीजन क्वेश्चन। किस राज्य ने बेहतर लॉजिस्टिक व्यवस्था 2023 की रैंकिंग में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो वो क्या है तमिलनाडु राज्य ने। किसे मिनी रत्न श्रेणी में तेरहवें पीएससी उत्कृष्टता पुरस्कारों में प्रतिष्ठित सीएमडी ऑफ द ईयर पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो ये पुरस्कार प्राप्त हुआ है प्रदीप कुमार दास को। किसे भारतीय कुश्ती महासंघ के नए प्रमुख के रूप में चुना गया है? संजय सिंह को। किस देश के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रो गणतंत्र दिवस समारोह 2024 में मुख्य अतिथि होंगे? तो वो है फ्रांस देश के राष्ट्रपति। किसे national high speed rail corporation limited के निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो है प्रमोद शर्मा को। भारतीय नौसेना ने हाल ही में किस जल क्षेत्र में स्वदेशी गाइडेड मिसाइल तैनात की है? तो वो किया गल्फ ऑफ अडेन में। किस केंद्रीय मंत्री ने दो दिवसीय जनजातीय केंद्रित कार्यक्रम आदि व्याख्यान का उद्घाटन किया है? तो ये किया है अर्जुन मुंडा ने। किस खेलो इंडिया यूथ गेम 2024 का आयोजन किया जाएगा? तो किया जाएगा तमिलनाडु राज्य में। राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है 23 दिसंबर को। ग्रामीण विकास मंत्रालय ने स्वयं सहायता समूह के उत्पादों की पहुंच बढ़ाने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो किया है जियो मार्ट के साथ समझौता किया है। अब देखते हैं हमारी आज की Current Affairs. हमारा फर्स्ट क्वेश्चन इसका कि किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के टर्मिनल 2 को यूनेस्को के सबसे खूबसूरत हवाई अड्डों में मान्यता मिली है? तो किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को मिली है खूबसूरत हवाई अड्डों के रूप में मान्यता? तो फ्रेंड्स आपको बता दें इसका आंसर ये हो जाएगा। इसका आंसर है ए, बेंगलोर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। जो बेंगलोर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है ये टर्मिनल 2 को यूनेस्को के सबसे खूबसूरत हवाई अड्डों के रूप में इनने जगह बनाई है अपनी। और इसको जो प्रसिद्ध फेडरेशन डिजाइन की अध्यक्षता विश्व न्यायाधीश पैनल अली साहब ने ये सम्मान प्रदान किया है इसको।
इस बेंगलुरु अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को सम्मान किसने प्रदान किया है? प्रसिद्ध फैशन डिजाइनर की अध्यक्षता विश्व न्यायाधीश पैनल अली आब साहब ने ये सम्मान प्रदान किया है बेंगलुरु अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को, जो सबसे खूबसूरत हवाई अड्डे के रूप में अपनी जगह बनाई है। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। यूनेस्को के द्वारा किस यूनिवर्सिटी को दुनिया की पहली लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी का दर्जा मिला है? तो वो है विश्व भारती विश्वविद्यालय को मिला है। किसे हाल ही में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया है? तो शांति निकेतन को किया है। हाल ही में होयसला मंदिर भारत के बयालीसवें यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया है। वह किस राज्य में स्थित है? तो वह कर्नाटक राज्य में। यूनेस्को के द्वारा किसको भारत का पहला साहित्य का शहर बनाने की घोषणा की है? तो वह कोझिकोड को साहित्य शहर बनाने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसे पुस्तक salt and pepper select poems के लिए प्रसिद्ध रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार दिया गया है? तो किसको दिया गया ये पुरस्कार बताइए। आंसर है हमारे इसका सी, सुकर्ता पोल कुमार को। सुकर्ता पोल कुमार को प्रसिद्ध रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार दिया गया है। और किसके लिए दिया गया? तो उनकी पुस्तक है salt and pepper selected poems, उनके लिए उनको ये पुरस्कार दिया गया है और इनको ये छठा पुरस्कार प्राप्त हुआ है। प्राप्तकर्ता के रूप में ये नामित हुए छठे पुरस्कार के रूप में। और पुरस्कार समारोह में सुकर्ता पोल कुमार को पाँच हजार अमेरिकी डॉलर का नगद पुरस्कार मिला है। उसके साथ ही टैगोर की जो प्रतिमा है और एक साहित्य का प्रमाण पत्र मिला है सुकर्ता को उनकी पुस्तक सॉल्ट एंड पेपर के लिए। रविंद्रनाथ टैगोर का प्रसिद्ध सम्मान पुरस्कार मिला है उनको। उसके साथ ही पाँच हज़ार अमेरिकी डॉलर और रविंद्रनाथ टैगोर की प्रतिमा और साथ में एक प्रमाण पत्र भी मिला है उनको। याद रखना इन सभी बातों को। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार से सम्मानित मोहम्मद इरफान इरफान अली किस देश के राष्ट्रपति है? तो वह गुयाना के राष्ट्रपति। किसको हार्वर्ड लॉ स्कूल सेंटर द्वारा वैश्विक नेतृत्व के लिए पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? डी वाई चंद्रचूड़ को। किसे जयपुर फिल्म फेस्टिवल में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया है? तो वो है अपर्णा सेन को। केंद्र सरकार ने किस राज्य की उद्यमों का वर्ष परियोजना को सर्वोत्तम अभ्यास मॉडल के रूप में मान्यता दी है? तो वह केरल राज्य को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी स्किल्स रिपोर्ट 2024 के अनुसार भारत में काम करने वाले के लिए सबसे पसंदीदा राज्य कौन सा बन गया? तो बताइए फ्रेंड्स कौन सा है स्किल रिपोर्ट के अनुसार जो भारत के लिए सबसे ज़्यादा काम करने के लिए पसंद पसंदीदा राज्य बना है? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा डी, केरल राज्य।
इंडिया स्किल्स रिपोर्ट 2000 हाल ही में प्रकाशित हुई है। इंडिया स्किल रिपोर्ट 2024 जो हाल ही में प्रकाशित हुई, उससे पता चला है कि जो केरल के दो शहर है कौन कौन से? कोच्चि और तिरुवनंतपुरम। इनमें भारत के युवा के बीच सबसे ज़्यादा काम करने के लिए ये स्थान चुना गया है। केरल के जो दो राज्य हैं, कौन से? कोच्चि और तिरुवनंतपुरम। इन इन जिलों में सबसे ज़्यादा काम करने वाले लोग पाए गए हैं, इसलिए केरल के ये पसंदीदा राज्य बने हैं काम करने के लिए। आगे इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। यूबीआई ग्लोबल ने किस राज्य के स्टार्टअप मिशन को दुनिया के नंबर वन सार्वजनिक व्यापार इनक्यूबेटर के रूप में दर्जा दिया है? तो वो है केरल राज्य। रामसर स्थलों की सुरक्षा में विफल रहने पर एनजीटी ने किस राज्य सरकार पर 10 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो वो है केरल राज्य पे। वित्त वर्ष 2022-23 में अद्वितीय स्थानीय उत्पादन के लिए कौन सा राज्य जीआई टैग में सबसे आगे है? तो केरल राज्य जीआई टैग में सबसे आगे रहा है। किस राज्य सरकार ने गर्मियों में पानी की कमी की समस्या से निपटने के लिए पहली बार जल बजट अपनाया है? तो वो बनाया है केरल राज्य ने अपनाया है ये बजट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने पुरुष वर्ग में अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ विश्व चैंपियन 2023 का खिताब अपने नाम किया है? तो किसने किया है ये बताइए। तो इसका आंसर है हमारा ए, नोवाक जोकोविच ने। नोवाक जोकोविच ने पुरुष वर्ग में अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ के विश्व चैंपियन 2023 का खिताब अपने नाम किया है। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। इन्फोसिस ने किस स्टार टेनिस खिलाड़ी को ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है? तो राफेल नडाल को किया है। World table tennis conductor tournament women's double category का टाइटल जीतने वाली पहली भारतीय जोड़ी बन गई है, तो वो है सुतीर्था मुखर्जी और अहिका मुखर्जी। ये दोनों जोड़ी बनी है टाइटल जीतने वाली पहली। किस राज्य में South Asian youth table tennis championship 2023 का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया है अरुणाचल राज्य में, अरुणाचल प्रदेश राज्य में किया गया है। एटीपी मास्टर 1000 खिताब जीतने वाले सबसे उम्र दराज टेनिस खिलाड़ी कौन बन गए? तो कौन बने हैं? तो वो है रोहन बोपन्ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना, साथ ही कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी है आपको, ताकि और भी हेल्पफुल वीडियो लेकर आए आपके लिए Current Affairs की, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो आपके एग्जाम के लिए। तो क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार ने लड़कियों के लिए केजी से पीजी तक निःशुल्क शिक्षा योजना शुरू की है? तो किस राज्य सरकार ने शुरू की है ये योजना, बताइए।
तो आंसर है इसका हमारा सी, राजस्थान राज्य सरकार। आपको बता फ्रेंड्स, जो राजस्थान सरकार है उन्होंने 22 दिसंबर से अपनी प्राथमिकता तय की है, प्राथमिकता योजना बनाई है। उन्होंने उसमें प्राथमिकता में लड़कियों के लिए, मुख्यतः लड़कियों के लिए जो केजी क्लास से लेकर पीजी तक को उनको निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी। मतलब जो एलकेजी क्लास से लेकर केजी से लेकर स्नातक पीजी तक बीए तक उनकी कोई फीस नहीं ली जाएगी, मतलब उनको फ्री में पढ़ाया जाएगा। ये योजना बनाई है राजस्थान राज्य सरकार ने। उनको फ्री में शिक्षा दी जाएगी लड़कियों को केजी से लेकर पीजी तक। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने डिजिटल सेवाओं के लिए हिम डेटा पोर्टल लॉन्च किया है? तो वो किया है हिमाचल प्रदेश राज्य ने। हिमाचल प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री ने किया है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने स्वदेशी मसाला वितरण कार्यक्रम का उद्घाटन किया है? तो वो किया त्रिपुरा राज्य के मुख्यमंत्री ने। किस राज्य सरकार ने डिजिटल ग्रामीण शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए पहल योजना प्रारंभ की है? तो ये योजना की है उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने। किस राज्य सरकार ने सुगम ग्रामीण परिवहन के लिए मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना प्रारंभ की है? तो की है झारखंड राज्य सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में तीन दिवसीय डेयरी एवं पशु एक्सपो 2023 का उद्घाटन किया गया है? तो ये किस राज्य में किया गया है बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, बिहार राज्य में। बिहार राज्य में तीन दिवसीय डेयरी एवं पशु एक्सपो 2023 का उद्घाटन किया है और इसका उद्घाटन किसने किया है? तो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश ने, नीतीश कुमार ने किया है इन तीन दिवसीय डेयरी और पशु एक्सपो का उद्घाटन। इसके अलावा उन्होंने कुल 411 करोड़ रुपए की पाँच डेयरी कारखाने और कॉम्फर्ट उपकरणों का भी उद्घाटन किया है। डेयरी पशुपालन का उद्घाटन तो किया ही किया उन्होंने, साथ में उन्होंने जो चार सौ, चार सौ ग्यारह करोड़ रुपए की पाँच डेयरी कारखाने और साथ में कॉम्फर्ट उपकरण का भी उद्घाटन किया है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज देखते हैं। किस राज्य सरकार ने बेरोजगार युवाओं के लिए मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना प्रारंभ की है? तो ये योजना प्रारंभ की है मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने। महिलाओं के लिए कार्यस्थल को सुरक्षित बनाने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार ने साहस पहल प्रारंभ की है? तो वो की है तेलंगाना राज्य ने। तीर्थयात्री को मुफ्त हवाई यात्रा प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया? वो है मध्य प्रदेश। किस राज्य सरकार द्वारा शासन लागू दारी पहल शुरू की गई है? तो की गई है महाराष्ट्र राज्य के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
हाल ही में किस राज्य में पाँच दिवसीय कुन्नू वन महोत्सव का आयोजन किया गया है? तो किस राज्य में किया गया है कुन्नू वन महोत्सव का आयोजन? तो इसका आंसर है हमारा सी, मध्य प्रदेश राज्य में। कहाँ पर किया गया है हमें ये? तो मध्य प्रदेश के जो श्योपुर जिला है, श्योपुर जिले के जो भारी इलाका है, एक भारी इलाके में गांव है, कौन सा गांव है? रानीपुरा गांव। वहाँ पर ये पाँच दिवसीय कुन्नू वन महोत्सव का आयोजन किया गया है। और यह आयोजन कब हुआ था? तो यह आयोजन हुआ था सत्रह दिसंबर को। इसका आयोजन किया गया था सत्रह दिसंबर को। और कब से कब तक? सत्रह दिसंबर से लेकर इक्कीस दिसंबर तक इस कुन्नू वन महोत्सव का आयोजन किया जाएगा, किया गया है। और ये कहाँ पर किया गया था? तो मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले के भारी इलाका एक गांव है रानीपुरा, वहाँ पर इस कुन्नू के पाँच दिवसीय महोत्सव का आयोजन किया गया था मध्य प्रदेश के में। और कब से कब तक? तो सत्रह दिसंबर से लेकर इक्कीस दिसंबर तक इसका आयोजन हुआ था। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। किस राज्य में भारत का पहला समावेशन महोत्सव पर्पल फर्स्ट शुरू किया गया है? तो क्या गोवा में। वर्ष 2024 में कौन सा शहर सैन्य साहित्य महोत्सव की मेजबानी करेगा? अमृतसर शहर। भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद ने किस शहर में इंडो लैटिन अमेरिकी सांस्कृतिक महोत्सव का चौथा संस्करण शुरू किया गया है? तो किया गया नई दिल्ली में। किस शहर में गंगा के तट पर अंतर्राष्ट्रीय योगा महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया है? तो किया गया ऋषिकेश शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस राज्य सरकार ने सभी न्यायालयों में लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए सुनवाई की घोषणा की है? तो किस राज्य सरकार ने की है ये घोषणा बताइए। आंसर है इसका डी, मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने। मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने जो न्यायालयों में, अदालतों में लाइव स्ट्रीमिंग की सुनवाई करने की घोषणा की है, उन्होंने इसके लिए उन्होंने मध्य प्रदेश के हाईकोर्ट ने चीफ जस्टिस, मध्य प्रदेश के हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस कौन है? रवि मलिमथ ने integrated video court room live audio और ओटीटी प्लेटफॉर्म का शुभारंभ किया है। उन्होंने सभी न्यायालयों में लाइव स्ट्रीम के जरिए सुनवाई करने की घोषणा की है। मतलब अब सभी अदालतों में जो भी सुनवाई होगी वो लाइव देखी जाएगी। अदर अदर इम्पोर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। किस राज्य में पांचवा हेलीकॉप्टर और लघु विमान शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है? तो वह किया गया मध्य प्रदेश राज्य में। किस राज्य के बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व के अंदर 2000 साल पुरानी आधुनिक सभ्यता के अवशेष मिले हैं? तो वो मिले मध्य प्रदेश राज्य के माधवगढ़ में। किस राज्य में बरखेड़ा पठानी का नाम बदलकर ला, लाल बहादुर शास्त्री नगर किया गया है? तो वो किया गया मध्य प्रदेश राज्य में। किस राज्य में एशिया का पहला फ्लोटिंग फेस्टिवल शुरू किया गया है? तो ये भी किया गया है मध्य प्रदेश राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुशासन दिवस मनाया जाता है। तो कब मनाया जाता है ये बताइए। तो आंसर हमारे इसका डी, 25 दिसंबर को सुशासन दिवस मनाया जाता है हर साल। और क्यों मनाया जाता है? तो जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी, उनके जन्मदिन के अवसर पर 25 दिसंबर को सुशासन दिवस मनाया जाता है। और सुशासन दिवस की शुरुआत हुई थी साल 2014 में। साल 2014 में पहली बार सुशासन दिवस की शुरुआत की गई थी और साल 2021 में केंद्र सरकार ने सुशासन सप्ताह बनाने की भी शुरुआत की थी। 2014 में तो सुशासन दिवस मनाने की शुरुआत हुई थी और सप्ताह सप्ताह बनाने की शुरुआत हुई थी साल 2021 में केंद्र सरकार ने सुशासन सप्ताह बनाने की शुरुआत की थी। इसलिए 25 दिसंबर को सुशासन दिवस मनाया जाता है अटल बिहारी वाजपेयी के जन्मदिन पर, जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री रहे थे। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज देखते हैं। 12 जून को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस मनाया जाता है और लाल गुलाब दिवस, राष्ट्रीय लाल गुलाब दिवस भी 12 जून को ही मनाया जाता है। 14 जून को विश्व रक्तदाता दिवस, 15 जून को मनाया जाता है विश्व पवन दिवस और विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस भी 15 जून को ही मनाया जाता है। 18 जून को राष्ट्रीय पिकनिक दिवस और 20 जून को विश्व शरणार्थी दिवस मनाया जाता है। 21 जून को मनाया जाता है विश्व संगीत दिवस और 21 जून को ही योग डे भी मनाया जाता है। योग दिवस भी 21 जून को ही मनाया जाता है, याद रखना ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष का निधन हो गया है, तो कौन है, किस पूर्व अध्यक्ष का निधन हुआ है राष्ट्रीय महिला आयोग की? तो इसका राइट आंसर है सी वी मोहिनी गिरी का निधन हो गया, जो राष्ट्रीय महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष थी, जिनका छियासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है। और आपको बता दें फ्रेंड्स, जो वी मोहिनी गिरी है वो पद्म भूषण से सम्मानित थी और उनको 2007 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था और वह राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष भी थी और वे उन्नीस सौ पचानवे से लेकर उन्नीस सौ अट्ठानवे तक राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष के पद पर कार्यरत रही थी, जिसका अब अट्ठा छियासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है। अदर इम्पोर्टेंट न्यूज देखते हैं। किस प्रख्यात पार्श्व गायिका का हाल में निधन हुआ है? वानी जयराम का। बॉलीवुड के किस दिग्गज एक्टर का सत्तर साल की उम्र में निधन हो गया है? तो है जावेद खान अमरोही का। किस दिग्गज भारतीय फुटबॉलर का निधन हो गया? तुलसीदास बलराम का। किस मशहूर क्लासिकल डांसर का पिचासी साल की उम्र में निधन हो गया? तो वह कनक रेले।
आज का क्वेश्चन देखते हैं। किसको उपन्यास मुझे पहचानो के लिए हिंदी भाषा में साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 दिया गया है? तो किसको दिया गया है ये पुरस्कार? तो इसका आंसर आप सभी को कमेंट सेक्शन में बताना है, जो भी राइट आंसर इसका। सामान्य ज्ञान डोज देखते हैं। भारत के राष्ट्रीय चिन्ह में प्रयुक्त शब्द सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? तो ये लिया गया मुंडक उपनिषद से। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? श्रेष्ठ या कुलीन, इसका शाब्दिक अर्थ है। किस वेद में प्राचीन वैदिक युगीन संस्कृति के बारे में जानकारी मिलती है? तो वो मिलती है ऋग्वेद में। वेदों की संख्या कितनी है? चार। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? वो थे ऋषभदेव। महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। बचपन का नाम था सिद्धार्थ। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो सभी को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। पीडीएफ्स और नोट्स के लिए भी आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri Aspirant dot com. Thank you friends, bye bye, Radhe Radhe, take care.